मेरे नई वीडियो के अंदर आपका हार्दिक अभिनंदन है, हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप बात करने वाले हैं tiger 3 के 12th Day Box Office Collection की। भाई हम आपको देने वाले हैं जानकारी। आप सभी जानते हैं कि Salman Khan की मोस्ट अवेटेड फिल्म थी tiger 3, क्योंकि बेसिकली पिछली फिल्में जो आई वो इतना अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई थी। बट इस फिल्म से सलमान भाई को बहुत ज़्यादा आशा थी, क्योंकि यशराज की फिल्म थी, टाइगर सीरीज़ की फिल्म थी और दिवाली के ऊपर आ रही थी। सो ऐसे बहुत सारे फैक्टर थे कि ये फिल्म एक बहुत अच्छा कलेक्शन करेगी। बट दोस्तों, हमने जैसा सोचा था वैसा कलेक्शन ये फिल्म नहीं कर पाई। बल्कि फिल्म आने से पहले तो लोग ये कह रहे थे कि ये फिल्म जो पठान और जवान है उनके रिकॉर्ड को क्रैश करने वाली है और एक इतिहास लिखने वाली है और अगली 1000 करोड़ कमाने वाली ये फिल्म बनने वाली है। बट दोस्तों, फिल्म के मेकर से हो गई ब्लंडर मिस्टेक कि उन्होंने इस फिल्म को रिलीज़ कर दिया गलत टाइम पर। उन्होंने इस फिल्म को दिवाली पर रिलीज़ कर दिया। ये एक ब्लंडर मिस्टेक थी भाई, इस फिल्म को उनको रिलीज़ करना चाहिए था दिवाली से 2 दिन पहले, फ्राइडे को अगर रिलीज़ करते तो आज कहीं ना कहीं फिल्म का जो हम अपडेट दे रहे हैं, मुझे लगता है कि 100-150 करोड़ और ज़्यादा होता। बट मेकर्स का ये ब्लंडर मिस्टेक था कि वो इस फिल्म को दिवाली के ऊपर लेकर आए। जब इस फिल्म का ट्रेलर आया, काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आए, सॉन्ग आए, काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया। बट भाई पता नहीं क्या हुआ, लोगों को क्या पसंद नहीं आया, क्या इसके पीछे कारण रहा, तो मैं बता देना चाहता हूँ। एक तो दिवाली, इस फिल्म को लेट हुआ दिवाली, क्योंकि आपको पता है कि इस फिल्म जब दिवाली पे फिल्म रिलीज़ की गई, अगर पहले रिलीज़ की जाती तो कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हो जाता। दूसरी स्टोरी, लोगों को ये स्टोरी बिल्कुल पसंद नहीं आई। ये भी एक कारण रहा कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को आप बचा रहे हैं, ये स्टोरी को लोगों ने पसंद नहीं किया। अगला जो World Cup चल रहा था उस वजह से भी इस लोगों को, लोगों ने इस फिल्म को नहीं देखा। ये अगला फैक्टर रहा जिस वजह से फिल्म डूब गई। बट इन सब के बावजूद फिल्म ने फर्स्ट डे 44 करोड़, सेकेंड डे फिल्म का ग्राफ ऊपर गया 59 करोड़, और थर्ड डे इस फिल्म ने किया 44 करोड़ और फोर्थ डे 21 करोड़। उसके बाद लगातार इसका जो कलेक्शन है वो गिरता चला गया। अब आपको बता रहे 10th day इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया भाई, 6 करोड़ 75 लाख। 11वें दिन इस फिल्म ने भाई 5 करोड़ 81 लाख। और आपको बता देना चाहता हूँ 12th day इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया, तो भाई 12th day इसका जो कलेक्शन है वो आपको बता देना चाहता हूँ 5 करोड़ से भी नीचे आ गया और फिल्म ने 4 करोड़ 70 लाख का कलेक्शन किया, जो कि काफ़ी डाउन कलेक्शन मैं कह सकता हूँ। फिर भी इन सब के बावजूद भी फिल्म ने अब तक भारत में कितना कलेक्शन कर लिया, डोमेस्टिक Box Office Collection इस फिल्म का 250 करोड़ हो चुका है। लटकते झटकते इसने इतना कलेक्शन तो कर लिया है। अब इस फिल्म के पास कमाने के लिए ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, क्योंकि 1 तारीख को एनिमल आ रही है और एनिमल का जो ट्रेलर है उसको बहुत बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है। तो सो मैं कह सकता हूँ कि ये फिल्म इंडिया के अंदर तो बिल्कुल भी 300 करोड़ कमाने वाली नहीं है। बाकी भाई फिल्म का डूबने की वजह भी मैंने आपको बता दी है और कम कलेक्शन क्यों आई ये भी मैंने बता दी है। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय से मुझे बताएं। फिर मिलते हैं इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेकर।